समझकार दोस्तों, मैं हूँ योगिता, स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल बोल्ड्स काये में गर्मियों में पसीना आना अच्छी बात है ये आपके शरीर के ताकमान को समानने रखता है खासकर गर्मियों में कोई भी काम कर रहे हूँ ये wordaok ke doran पसीना आना आम बात है लेकिन अगर आपको जरूरत से ज़्यादा पसीना आता है तो आप hyperhydrosis बीमारी के शिकार हो सकते हैं इस बीमारी में हात और पैरो में ज़रूरत से ज़्यादा पसीना आता है hyperhydrosis के पीछे कई कारण हो सकते हैं ये बेमारी जनेटिक भी हो सकती हैं, इसके अलावा थाइरोइड, डाइबिटीज, हाइपर टेंशन और किसी तरह के संक्रमन से भी हो सकता है। आप अपनी डाइट में नमक और अलकोहल की मात्रा कम लें, इसके अलावा जादा तली भुनी चीजों को खाने से परहेज करें। गर्मी के मौसम में फाइबर और पानी से भरपूर चीजों का सेवन करें। विनेगर में एंस्ट्रिजेंट के गुण होते हैं जो पसीने को नियंतरत करने मदद करते हैं। रोजाना दो चम्मच विनेगर और दो चम्मच शहिद को एग लास पानी में मिलाकर खाली पेट विये। नीबू का जूस नीबू का जूस स्वास्ति के लिए बहुत फायदे मद होता है। शाकस आपने हाथों राप में थोड़ सा नाडल। टेश लगाकर अपने आंज, पेरों में रगड़ें ताकि पसीना कम आए। अलोवेरा जल तवचा को ठंडक रहत दिलाता है। आप इसे तवचा में सीधनिया लगाए, इसे लगाने से पसीना कम आता है। ब्लाक टी, ब्लाक टी में टैनिक एसड होता है, इसमें एंटी, प्रिस्पाइरंट और एंटी, एंस्टिजन्ट के गुण होते हैं, आपको एक साफ कपड़े को ठंडी चाए में डालना है और अपने पैरो पर लगाना है, इससे आपको तुरद अराम मिलेगा, तो दोस्तो आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ, आपको हमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा, हमें कमेंट करके जूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले